देखो ये question है advance 2007 का ठीक है आपको ये सब question हम solve करके नहीं दिखाएंगे हम ये दिखाते हैं कि कैसे आप बहुत तुरंत solve कर लोगे ठीक है एक exam hall में solve करना एक घर पे solve करना बहुत फर्क होता है ठीक है आपको approach हम बताते हैं तो कह रहा है if mod of z is equal to 1 and z not equal to plus minus 1 ठीक है पहले इसी condition को यहां देखते हैं सबसे असान value आपको अगर आपको कहें कि mod of z is equal to 1 हो और z जो हो वो plus minus 1 के बराबर नहीं हो तो आपको या strike करेगा z is equal to y या minus i ठीक है यह देखो mod z 1 के बराबर ठीक है और जो condition है वो भी fulfill हो रहे है ठीक है तो यह चीज़ हमें तुरंत strike कर गया ठीक है अब क्या पूछता है then all the values of z upon 1 minus z square lie on अब इसको देखो एक बार i put करते हैं तो i upon 1 minus i square is equal to i upon 2 ठीक है अब हम coordinate axis draw कर लेते हो ठीक है यह y axis है i by 2 y axis पर लाई करेगा तो यहां है i by 2 ठीक है अब एक बार minus i put कर लेते हैं minus i upon 1 minus minus i square is equal to minus i by 2 कहां लाई किया यहां लाई किया ठीक है minus i by 2 अगर आप देखो तो एक line इससे जा रही है यह y axis है जिससे और यह origin है यह origin से होते हुए निकल रही है ठीक है अब option पढ़ते है a line not passing through the origin एक ऐसा line जो origin से पास नहीं कर रहा है भाई देखो यह y axis origin से तो पास कर रहे है option गलब mod of z is equal to root 2 भाई अगर mod of z यहां निकालेंगे तो कितना आएगा 1 by 2 ठीक है यह भी गया तो इसरा the x axis x axis तो भी आई यह है कोई पॉइंट लाई लें कर रहा है x axis पर 2 point जो हमने निकाला दवाई एक्सिस बिलकुल भी गया देखो यह एक्सिस पर गिए आई वाई टू भी था और मैनस आई वाई टू भी था प्रेक्ट उप्संडी तो इस कदर से question सॉल्व करते हैं अगर आप बिल्कुल कंवेंशनल तरीके से ले लोगे कि जैट इसकल टू एट थिटा फिर सॉल्व करें बहुत टाइम लगेगा ठीक है यह सब कुछ ऐसे है इस पॉंटेनियस कि आपको question पढ़ते के साथ यह सुब चीजे strike कर जानी चाहिए ठीक है तो इसलिए हमने आप